हेलो अस्सलाम Sarwaich Encyclopedia में आपको खुश आमदीद कहते हैं कैंडिडेट्स। हम पेड ग्रुप्स मेंबर पेड ग्रुप्स में होल नंबर सीख रहे सीख रहे हैं, जिसमें आपको होल नंबर्स का कॉन्सेप्ट बताया गया है और रिप्रेजेंट कैसे करना है number line पे, वो हम लेक्चर्स हम कर रहे हैं। अगर आप भी पेड मेंबर्स होना चाहते हैं तो व्हाट्सअप के नंबर पर राब्ता करके ऐड हो सकते हैं किसी भी टेस्ट की तैयारी के हवाले से, ठीक है। तो जो आज का लेक्चर है वो भी इंपॉर्टेंट है, number line का ही है Whole Numbers में, जिसमें हम रिप्रेजेंट करेंगे number line पर Whole Numbers। ये सारे लेक्चर्स जो हैं वो बुक सिक्स से क्लास सिक्स जो मैथमेटिक्स में ये दिए गए हैं उसमें उसके टॉपिक्स में उठाएँ। Class six mathematics of Sindh text book board, ठीक है। ये सारे सॉल्व करा रहा हूँ मैं आपको ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो सके और आगे जो भी टॉपिक्स आए उनमें आपकी हेल्प हो सके। तो अगर आपने मेरे चैनल Sarwaich Encyclopedia को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज का टॉपिक है कि रिप्रेजेंट करना है हमें Whole Numbers को greater than or equal to but less than or equal to a given whole number on a number line. तो इससे पहले हम ये सीख के आए थे, तो ये क्या होते हैं मैं बता रहा हूँ। ये हम चीज़ सीख के आएँगे, ये क्या होती है, ठीक है। इसको पढ़ते हैं greater or equal to, greater or equal to, ठीक है, greater than or equal to पढ़ते हैं। जैसे अगर मैं इधर ले लूँ आठ ले लूँ, ग्रेटर आर इक्वल टू आठ कौन से नंबर होते हैं Whole Numbers से आगे कंसिडर करूँ तो आठ होंगे, नौ, दस, ग्यारह, बारह, अप टू सो ऑन, क्योंकि हमें इक्वल भी उठाना है उससे बड़े भी उठाने हैं। मैं ये लिख दूँ अगर लेस देन आर, इसको पढ़ते less than or equal to, less than, ये मैं पहले भी आपको सिखा के आया हूँ लेकिन फिर भी आपको रिपीट करा रहा हूँ, less than or equal to. इधर अगर मैं कोई नंबर ले लूँ, जैसे कि नौ ले रहा हूँ, तो लेस जो इससे छोटे होंगे वो सारे नंबर आएंगे और नौ भी आएगा। तो कौन से होंगे Whole Numbers में, zero, one, two, three, four, five, ये Whole Numbers के हम सीख रहे हैं, इसलिए मैं Whole Numbers उठा रहा हूँ। सिक्स, सेवन, एट, ये सारे नंबर आ गए less than or equal to, equal to nine भी आएगा, क्योंकि less than or equal to इसका मकसद है, तो नाइन भी आएगा, इक्वल बराबर, और ये सारे इससे छोटे, आठ बराबर और ये सारे इससे बड़े, greater than or equal to, equal to निशानी के बराबर भी आएगा नंबर और उससे बड़े आएंगे इसमें, और इसमें छोटे भी आएंगे और बराबर भी आएगा। ये कॉन्सेप्ट आपको मैंने पहले भी बता चुका हूँ। आज क्या है, आज पूछ रहा है कि greater than or equal to but less than or equal to, ठीक है। तो ये, ये जो बट वाली कंडीशन है मैं पिछले लेक्चर में आपको बता गया था कि ये बीच वाला कोई सेक्शन लेगा या पोर्शन लेगा नंबर्स का जिसमें दोनों कंडीशन वेरीफाई होनी चाहिए, तो वो numbers greater than or equal to भी होंगे और less than or equal to भी होंगे। जैसे अगर मैं, आ, मैंने आपको पिछले लेक्चर में बता दिया था, फिर भी आपको कब, आ, बता रहा हूँ। जैसे ये सारे numbers less than or equal to, लेकिन मैं अगर ये चार नंबर ले लूँ, या पाँच नंबर ये लेता हूँ, इसको मैं कैसे लिखूंगा, इन नंबर्स को मैं कैसे लिखूंगा? मैं तो नहीं लिख सकता कि less than or equal to eight, क्योंकि इसमें दो भी आ जाएगा, एक भी आ जाएगा, वन जीरो भी आ जाएगा। अगर मैं लिखूँ कि दो से बड़े हों, greater than or equal to two, तो ये सारे नंबर्स आएंगे, आगे सीरीज ये चलती जाएगी। तो मैं क्या कंडीशन इनके लिए लिखूँ? तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि वो दो से बड़े हों या बराबर हो, वो तीन से बड़े हों या बराबर हो, और सात से छोटे हों या बराबर हो, ये कंडीशन में लिख सकता हूँ। ये मैंने पिछले लेक्चर में भी बताई थी, लेकिन इधर जस्ट ये चेंजिंग है तो इक्वल की निशानी भी आ रही है, less than or equal to, greater than or equal to. तो हम इसको हम कैसे लिख सकते हैं? ये मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, greater than or equal to three but less than or equal to seven. देखें ये कंडीशन वेरीफाई हो रही है, ये नंबर्स आ रहे हैं। ग्रेटर देन आर इक्वल टू कौन सा आएगा? थ्री आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा और सिक्स आएगा, सेवन आएगा। Greater than or equal to three आ गई, बट बट लेकिन सेवन से कम हो या सेवन के बराबर हो, ये सारे नंबर्स इसी कंडीशन में आ गए। तो इन नंबर्स को अगर बीच वाला कोई पोर्शन शो करना है तो ये कंडीशन में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये पिछले लेक्चर में मैंने मैंने आपको यूज़ करना सिखाया था। तो अगर ये आप कंडीशन समझ आ गई तो आप नंबर्स आसानी से कोई भी नंबर्स शो कर सकते हैं number line पर। नंबर आपको पता होंगे तो number line पे शो करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आज जो पूछ रहा है, देखें इसमें क्या पूछ रहा है, represent odd whole numbers greater than or equal to five. क्या लिखूं मैं इधर? Greater than or equal to five ये पूछा है, ठीक है। आ, क्या लिख रहा है? Greater than or equal to. ये देखिए कितना बड़ा सेंटेंस है इंग्लिश का, ग्रेटर आर इक्वल टू, ये सिंबल आ गई मैथमेटिक्स की, कितना काम आसान हो गया, ठीक है। इसकी जगह मैंने ये सिंबल लगा दी, but less than or equal to, less than or equal to, but का निशानी मैं ये लगा देता हूँ, बट क्या पूछ रहा है? Less than or equal to, less than or equal to eleven, आठ नंबर से पूछ रहा है, ठीक है। मैं इधर पहले निशानी लगाऊंगा less than or equal to eleven. ये देखें ये सारा सेंटेंस इस निशानी में आ गया, less than or equal to, सारे चार पांच लफ्ज ये एक निशानी में आ गए। इलेवन कौन से नंबर हमें चाहिए? यही चाहिए हमें आठ नंबर्स। आठ नंबर से जो पाँच से बड़े या पाँच के बराबर हो, लेकिन इलेवन से छोटे या इलेवन के बराबर हो, ठीक है, इलेवन से छोटे या इलेवन के बराबर हो। तो हम आ, क्या करेंगे, आ, number line पे कौन कौन से आएंगे इधर आठ नंबर, इसके बाद आ, ये पाँच भी आएगा, आठ नंबर पाँच आता है बराबर में, इसके बाद कौन सा आएगा? सात आएगा बड़ा, इससे बाद नौ आएगा, इसके बाद इलेवन आएगा। कंडीशन यहाँ देखिए इलेवन से हम आगे नहीं जा सकते क्योंकि बता रहा है इलेवन से यहाँ तो बराबर हो यहाँ तो छोटे हो, बराबर तो आ गया, इससे बड़ा हम नहीं ले सकते। तो ये चार नंबर हमें मिल गए। ये चार नंबर हम उधर number line पे शो कर सकते हैं। कैसे शो करेंगे देखें, ये मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में भी बता दिया है, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपका। अगर नहीं आ रहा फिर भी समझे तो आप पिछले लेक्चर ज़रूर सुने मेरे। तो ये पहले ज़ीरो, पहले मैं number line शो कर रहा हूँ वन, इधर टू आएगा, थ्री, four, five, six, ये इक्वल डिस्टेंस पे होने चाहिए सारे, ठीक है। Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, आगे चलती जाएगी ये लाइन। ये नंबर ऑनलाइन Whole Numbers की, आ, वो जो है वो, आ, number line है। हमें चाहिए क्या? हमें चाहिए greater than or equal to five but less than or equal to eleven, हमें इवन ऑड नंबर चाहिए, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया था कि कौन से, पहले तो greater than or equal to five में आएगा ऑड नंबर, ये तो आएगा है, ठीक है, इक्वल भी हमें लेना है। फाइव आड है तो हम ये भी लेंगे। इसके बाद आएगा सेवन, इसके बाद आएगा नाइन, इसके बाद आएगा इलेवन। इसके बाद जो नंबर आएगा वो हम पिक नहीं करेंगे क्योंकि यही नंबर हमें चाहिए। कौन से नंबर से? एक five, seven, nine and eleven. यही सॉल्यूशन थी इसकी greater than or equal to. इसमें मैं बहुत, अ, डिफाइन करके आया पिछले लेक्चर्स में भी, अ, तो वो मेरे ज़रूर वीडियो, अ, सुन लीजिएगा, आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा। इसमें मैं ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं ले रहा। तो ये सारी कंडीशन इसमें वेरीफाई रहेगा। ये सारे नंबर्स ये, अ, डिनोट हो गए नंबर डैश लाइन से। जो मैंने डैश दिए ये नंबर से आप उसको नोट लिख सकते हैं। अगर आप एग्जाम में सॉल्व करेंगे तो आप उसको लिखेंगे कि ये जो हमने डैश लगाए हैं इंग्लिश में आप लिखेंगे, अ, dark shaded dots represent, dark shaded, अ, जो डॉट्स हैं वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं इन नंबर्स को जो पूछे गए हैं या रिक्वायर्ड नंबर्स को, अ, डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया है। Greater than or equal to five but less than or equal to eleven, हमें आठ नंबर शो कर दिए number line पर। एक एमसीक्यू आप तो आपको दे रहा हूँ, ये आप एमसीक्यू का आंसर मुझे ज़रूर बताएं। हर लेक्चर में आपको लिए एक एमसीक्यू होता है जिसमें आपको आज पूछा जा रहा है कि the greatest six digit number is, the greatest six digit number is, उसका ब्लैंक है वो आपको फिल करना है कि आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है चार ऑप्शंस में। तो जो आपको, अ, सही लग रहा है वो कमेंट करके बताएं, और जो पेड ग्रुप के मेंबर्स हैं वो एक्सरसाइज ज़रूर सॉल्व करा करें जो उनको दी जाती है, ठीक है, ताकि आपकी प्रैक्टिस डेली बेसिस पे होती रहे। हाँ, इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में मिलेंगे। एमसीक्यू का आंसर ज़रूर बताएं। मेरे चैनल Sarwaich Encyclopedia को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।